आई आज आपको बताते हैं एक बहती रोचक खबर जंगलों में मिली है मोगली गर्ण जो इंसानों को देखकर डर जाती है जंगल बुक के मोगली के बारे में तो आपने सुनाई होगा मोगली एक इंसानी बच्चा तो भेडियों के बीच में पढ़ा बढ़ा और उनी की भाषा बोलता, उनी की तरह खाता पिता और व्योभार भी उनी की तरह करता हाला कि मोगली एक कालपानिक पात रहे हैं यह तो हम नहीं जानते हैं परंतु उत्तरपदेश के भराईस के जंगल से पुलिस को एक 10 साल की ऐसी लड़की मिली है जो बंदरों के जुन में रहती थी और वह इंसानों के भैशा बिलकुल नहीं जानती उसका विवार भी जंगली जानवरों जैसा ही है कोई उसे मोगली गल कहता है तो कोई जंगल की गुडिया संभव तो उसने इंसानों को कभी देखा ही नहीं तब ही वह इंसानों को देखकर डर चाती है और भागने का प्रयास करती है फिलाल यह लड़की उत्तरपदेश के भराईस जीरा अस्पदाल में भरती है यह बच्ची डॉक्टर और वो अन्ने लोगों को देखते ही चिला उठती है थाली के खाने को जमीन पर फैला देती है और फिर बिलकुल बंदरों की तरह जमीन से खाना उठा कर खाने लगती है वे अपने दोनों पैरों पर ठीक से खड़ी भी नहीं हो पाती क्योंकि उसने बंदरों की तरह ही दोनों हातों और पैरों पर चलना सीखा है इस दस वर्षे घरसे में बच्ची के बारे में कोई कुछ नहीं जानता परंतु कुछ लोगों का कहना है कि इस बच्ची की परवरिश बंदरों के बीच हुई है लड़की बंदरों के बीच नगना वस्था में मिली उसके बाल और माकून बड़े हुए थे पुलिस के मुताबिक कई दिनों पहले गाओ वालों ने इस लड़की को देखा था उन्होंने लड़की को बंदरों से बचाने की कोशिश भी की थी लेकिन बंदरों के जुणने गाओ वालों पर ही हमला कर दिया पुलिस कई दिनों से इस लड़की को खोजने के लिए जंगलों में गश्ट लगा रही थी कई दिनों की गश्ट के बाद पुलिस को ये लड़की मिली है डॉक्टर और वन्यकर में मिलकर इस बच्ची के वेवार को सुधारने में जोटे हुए और उनका दावा है कि बच्ची अब धीरे धीरे सामान्य हो रही है